Hey, Good Morning Children, Today we learn All-in-One मैं से Math Subject Math Subject में हमने यहां तक किया था Vertical Addition तक अभी हम आज New सिखेंगे, Addition of 3 Numbers यहां तक हमने 2 Numbers ही किये थे, देखो है ना अभी हमें 3 Numbers में Addition सिखना है चलो, When you add 3 Numbers, look for the fact you know चलो, अगर आप 3 Numbers के Addition करोगे, तो उसका जो fact है वो आप जानोगे तो चलो हम जानते हैं, First है Make Double, ओके, चलो यह जो 7 है, यह जो 7 है, तो यह 7 में भी हम अलग-अलग तरीके से 7 हमने आगे के chapter में भी सिखा है ना, कि अलग-अलग तरीके से 7 बनता है 3 प्लस 4 is equal to 7, फिर 6 प्लस 1 is equal to 7, अलग-अलग तरीके से 7 बनता है तो यहाँ पर है Make Double, यानि कि 7 है, यह दोनों ही है, देखो 7 प्लस 7 is equal to 14, क्या आएगा? 1, 4, 14 इसमें अगर हम 3, 3 पार्ट में करेंगे, देखो, यहाँ पर जैसे दिया है 3 नंबर्स, तो हमें कैसे करना पड़ेगा? कि 4 प्लस 3 प्लस 7, तो लास्ट में जो नंबर है तो वो तो से हमी रहेगा, क्या आएगा? 1, 4, 14, चलो, 7 प्लस 7 is equal to 14, अबर अगर हम इसको 3 नंबर्स में करेंगे, तो कैसे करना पड़ेगा? 4 प्लस 3, 3 प्लस 4 is equal to 7 होता है, 7 प्लस 7 is equal to 14, यानि कि आप ऐसे करोगे तो भी 14 आएगा, और यह ऐसे टाइप के करोगे तो भी 7 आएगा चलो, make a 10, चलो, अभी हम 10 के रिये करेंगे, यहाँ पे 4 है, वो तो दिया ही है, अभी हमें 10 का, जैसे हमने 7 का ऐसे बनाएगे, अभी हम 10 का बनाएंगे, तो 7 प्लस 3 is equal to 10, यहाँ पे आया 10, येस, अबर हम यह इसको 3 लाइन में कनवर्ट करेंगे, तो 4 प्लस 7 is equal to 4 प्लस 3 is equal to 7, 7 प्लस 7 is equal to 14, आया same answer, येस, अभी हम यहाँ पे 10 लिया है, हमने 10 प्लस 4 करेंगे, तो भी answer हमारा रहेगा, 14, ऐसे ही हमें अभी, यहाँ पे हमने 7 के 2 parts किये थे, डबल किये थे, यहाँ पे 10 के किये, 7 प्लस 3 is equal to 10, and 10 प्लस 4 is equal to 14, तो यहाँ पे same answer आया 14, ओके, जै देखो यहाँ पे, 4 प्लस 10 is equal to 14, यहाँ पे आया 7 प्लस 7 is equal to 14, अगर आप इसको यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से करोगे, तो भी answer तो आपका same ही रहने वाला है, इसको आप उलट सुलट करके कुछ भी करो, तो भी answer तो हमेशा same ही रहेगा, add in any order, चलो, अभी है ये 11, 11 को ह हम two parts में convert करेंगे, तो आएगा 7 प्लस 4 is equal to 11, ओके, अभी यहाँ पे 3 है, 3 है, चलो, 11 में अगर हम 3 add करेंगे, तो भी हमारा answer रहेगा 14, रहेगा ना, इसको भी हमने two parts में convert किया, देखो, यह two parts है, 11, और यह two numbers है, इसको हमें three number में convert करना है, तो इसके हमें two parts करने पड़े तो इसके हमने two parts करके किया, 7 और 4 दोनों अलग-अलग कर दिया, तो इसको दोनों के plus करोगे आप, तो क्या आएगा number 11 आएगा, और 11 में आप three plus करोगे, तो आएगा 1, 4, 14, think about 11, 11 plus 3 is equal to 14, You can add number in any order and still get the same number, जैसे हमने अभी सिखा, यह आप कुछ भी उलट-उलट करो, चलो, 7 plus 4 करोगे, तो 11, 11 में आप three add करोगे, तो 14, आया same answer, ओके, चलो, अभी नीचे, यहाँ पे देखो, 7 plus 3 करोगे, तो 10, 10 में four add करोगे, तो 14, इसको आप इसके साथ करो, इसको आप इसके साथ करो, यहाँ फिर यह दोनों को करके, यह इसमें plus करो, तो भी answer रहने वाला है आपका, same, still get same number, ओके, समझ में आया, children, चलो, अभी हम आगे सिखेंगे, find the sum, one is done for you, ओके, यहाँ पे हमने किया है, चलो, अभी हम आगे, जैसे हमने सिखा, वैसे हम आगे करते है, चलो, यहाँ पे, nine है, five है, one है, तो यह तीनों का अगर हम count करेंगे, तो क्या answer रहता है, वो हम देखेंगे, चलो, अभी जैसे हमने आगे किया, same is, अभी यहाँ पे example के द्वारा सिखेंगे, चलो, यहाँ पे दिया है, nine, five, one, तो अभी हम यह तीनों का count करके देखते हैं कि क्या answer रहता है, nine, तो nine, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, five, one, two, three, four, five, one, one, अभी हम यह count करेंगे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, and I answer 15, तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ 15, क्योंकि इसका answer आएगा 15, अभी हम यह उलट सुलट करते हैं, okay, one, plus nine, one, plus nine क्या होगा, चलो, यह nine है, उसमें मैं one add करूंगी तो होगा, one, zero, ten, यहाँ पे one, zero, ten, लिखा, और यह five, तो यहाँ पे five, अभी ten plus five, यहाँ पे यह ten हुआ, ten plus five, 11, 12, 13, 14, 15, answer क्या आया, 15, इसको हमने उलट सुलट किया, तो भी answer आया, same, चलो, अभी हम second example के द्वारा सिखेंगे, अभी हम यह दोनों को उलट सुलट, यहाँ पे हमने यह दोनों को किया, अभी हम यह दो five, one, two, three, four, five, six, and seven, अभी five, one, two, three, four, and five, अभी हम count करेंगे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, twelve, फिर हम यह three भी करना है न, one, two, three, तो उसका answer है fifteen, ओके, अभी हम उलट सुलट करेंगे, यह दोनों को count करेंगे, तो one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, यहाँ पे आया seven plus five is equal to twelve, और यह three तो है न, तो यहाँ पे हम three लिखेंगे, तो भी answer रहा हमारा fifteen, twelve plus three is equal to fifteen, आया, ओके, चलो अभी एक और example से हमें सिखते हैं, अभी यह दोनों को हम merge करेंगे, पहले यह तीनों को count करेंगे, seven तो one, two, three, four, five, six, seven, eight है तो one, two, three, four, five, six, seven, eight, two है तो two, अभी total हम count करेंगे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, sixteen, and seventeen, इसका answer है seventeen, अभी हम यह दोनों को merge करेंगे, यह eight है, यह two है, eight plus two is equal to one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, or ten, इसका answer आया ten, अभी ten में हम seven plus करेंगे, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, seven, तो answer रहा ना, same, seventeen, ऐसे आपको, कई यह दोनों को करो, या फिर यह दोनों को करो, या फिर यह दोनों को करो, answer तो जो है, वो same ही रहेगा, ओके, तो यह जो दो है, वो आपको खुछ से feel करना है, एक बार same as, यह जो मैंने अभी सिखाया, ऐसे ही आपको यह नोट बुक में लिखना है, चलो अभी नीचे, edition stories, first है, two dicky birds were sitting on a tree, यहाँ पे दो dicky birds बैठे हैं ना, two more come and sit there, how many birds there in all, चलो, यहाँ पे two तो थे, tree पे बैठे थे, ओके, dicky birds, यहाँ पे two, फिर more two आए, तो यहाँ पे फिर से two, two थे और two आए, तो all together कितने होंगे, one two, one two, one two, three and four, तो यहाँ पे answer क्या आएगा, four, क्या आएगा answer, four, चलो, अभी नीचे हम some swallow करते है, three, there are five finger on one hand, and five on the other, एक आथ में five fingers है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे five, and other hand में भी five है, तो यहाँ पे फिर से हम लिखेंगे five, how many fingers are there in all, तो total मिला कि कितनी fingers होगी, तो हम count करेंगे, one two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten, कितनी हुई, ten fingers, यहाँ पे हमने लिखा ten, चलो, अभी नीचे, सुरेश bought a fifteen orange, and निकिता bought a four orange to school, how many orange did they bring in all, सुरेश के पास कितने है, fifteen, निकिता के पास है, four, all मिला के कितने होगे, चलो count करेंगे हम, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen, fifteen, यहाँ पे आएगा fifteen, वो सुरेश के पास थे, one, two, three, and four, निकिता के पास four थे, तो यह fifteen, plus four, sixteen, seventeen, eighteen, और nineteen, कितने oranges है, nineteen, oranges हमारे पास है, चलो, अभी fourth है, John has six red pencil and two black pencil in his box, John के पास six red pencil है और two black pencil है, if her mother give him eight more yellow pencil, then how many pencils are there in box all together, अधर चलो, six उसके पास red है, two उसके पास black है, और उसकी ममा ने उसको eight pencil और दी, कौन से color की yellow, तो all मिला के कितनी होगी, वो हम count करेंगे, six, one, two, three, four, five, six, two, one, two, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight, अभी हम count करेंगे पूरा, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fourteen, fifteen, and sixteen, कितनी pencil टोटल हुई उसके पास, sixteen pencil, ओके चिल्डरन, तो आज हमने सिखा, कि अभी तक आगे जो हमने two number में हम addition करते थे, वो अभी हम three number से addition करेंगे, एक example यहाँ पे दिया है, यह आपको notebook में लिखना है, और अच्छे से read करना, learn करना है, और ऐसे more sum solve करने है, वो मैं आपको notebook में लिखके देती हूँ, उसका pick लेकर करके बेजूँगी, आपको उसके सारे sum solve करने हैं, जैसे मैं आपको ने किया ना, same as वैसे, okay, thank you children.